हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक और मैं देख रहा था कि इसके बारे में बहुत कम इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, चाहे वो ऑनलाइन हो, गूगल पे हो या फिर यूट्यूब पर हो। तो मैंने सोचा क्यों ना इस टॉपिक पर भी एक वीडियो बनाया जाए कि अगर ओनर की डेथ हो जाती है तो उसके बाद उसकी GST का क्या होता है, क्या कैंसिल हो सकता है, क्या कोई ऐसा रास्ता है कि जिससे हम उस GST को कंटिन्यू कर सकते हैं, और कर सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं, क्या प्रोसीजर है। आज इस वीडियो में ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। बहुत ही न्यू और बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है और ऐसे ही videos हमारे channel पर आते रहते हैं, आपको तो पता ही है। मैं सी ए शमशील ऐसे ही videos लाता रहता हूं। तो अगर आप नए हो तो फटाफट से channel को सब्सक्राइब कर लो। देखिए फ्रेंड्स, डेथ के बाद आपके पास दो ऑप्शन होता है। जो भी उनके लीगल हायर होते हैं उनके पास ये ऑप्शन होता है कि भाई जैसे उनका हस्बैंड हो गए या फिर उनका सन डॉटर, जो भी जिसकी भी डेथ हुई है, चाहे वो तो वो बिजनेस को क्लोज कर दें, ठीक है भाई, ओनर की डेथ हो गई, बिजनेस क्लोज हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन होता है क्या हम उसे कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, तो यस, आप उस बिजनेस को कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो। तो हम दोनों ही ऑप्शन में देखेंगे कि हमें क्या-क्या स्टेप फॉलो करने हैं। लगभग दोनों में स्टेप कॉमन ही होते हैं। सबसे पहले देखते हैं क्लोजर ऑफ बिजनेस के लिए हमें क्या करना है। ठीक है, अगर हमें बिजनेस को क्लोज करना है तो देखिए, अगर आपके पास GST का आईडी पासवर्ड अवेलेबल है, बहुत अच्छी बात है, आप लॉगिन करिए और चेक करिए सारे रिटर्न्स वगैरह फाइल हैं, कुछ पेंडिंग पेनाल्टी, कुछ पेंडिंग इंटरेस्ट, लेट फीस तो नहीं है, ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। अगर GST का आईडी पासवर्ड नहीं है तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आईडी पासवर्ड लेना पड़ेगा और उसके लिए आपको अपने जो भी ज्यूरिसडिक्शन ऑफिसर है उसके पास जाके रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी। तो पहला स्टेप तो ये हो जाएगा। फिर हमें जाना पड़ेगा, एप्लीकेशन देनी पड़ेगी ऑनलाइन GST कैंसिलेशन की, और उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, डेथ सर्टिफिकेट लग सकता है, सक्सेशन सर्टिफिकेट लग सकता है, आइडेंटिटी प्रूफ, ठीक है, GST सर्टिफिकेट जो डिसीज का है वो लगेगा, रिटर्न फाइलिंग स्टेटस वगैरह, आइडेंटिटी सर्टिफिकेट वगैरह, अगर कोई बैंक अकाउंट चल रहा है तो उसको क्लोजर सर्टिफिकेट, वो सारी चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें आपको कहीं किसी पर्सन को ले जाके नहीं देनी है, ये सारी चीज़ें ऑनलाइन होती हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको ऑनलाइन ही एप्लीकेशन करनी होती है GST कैंसिलेशन के लिए। लेकिन देखिए फ्रेंड्स, ऑनलाइन हमें पता है कोई भी एप्लीकेशन करनी है ओटीपी जाता है, ओटीपी किसके मोबाइल पे जाता है, ऑथराइज्ड सिग्नेटरी। बट यहाँ तो डेथ हो चुकी है ऑथराइज्ड सिग्नेटरी की, तो उस केस में आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन करनी पड़ती है। In case of death of the proprietor, application can be made manually by the legal heir before the concerned tax authorities.
The legal heir can visit the proper officer for the purpose of changing the authorized signatory. Proper officer के पास जाओ और रिटर्न में एप्लीकेशन करो, वो ऑथराइज सिग्नेटरी चेंज करेगा। किसको बनाएगा? उसके लीगल हायर को। एक टेम्परेरी आईडी पासवर्ड मिल जाएगा आपको, एक टेम्परेरी लिंक मिल जाएगा। तो जब आप ऑथराइज सिग्नेटरी ऐड हो जाओगे तब आप प्रोसीड कर सकते हो कैंसिलेशन की एप्लीकेशन के लिए। ठीक हो गया जी। तो दो चीजें हमें, हमें पता चल गई। पहला, अगर हमारे पास GST आईडी पासवर्ड है तो हम लॉगिन करके चेक करेंगे सारे रिटर्न्स वगैरह फाइल हैं कि नहीं फाइल हैं। अगर हमारे पास आईडी पासवर्ड नहीं है तो हम मैनुअली एप्लीकेशन देंगे अपने प्रॉपर ऑफिसर को कि भाई मैं लीगल हायर हूँ, प्रूफ सबमिट करेंगे, हमें ऑथराइज सिग्नेटरी बनाया जाएगा, एक आईडी पासवर्ड हमें मिल जाएगा, फिर हम कैंसिलेशन की एप्लीकेशन फाइल करेंगे। अच्छा सर, उसके अलावा अगर वो कॉम्पोजिशन में रजिस्टर्ड है तब तो कोई टेंशन नहीं है। अगर वो रेगुलर में रजिस्टर्ड है तो सर हमें आईटीसी का भी क्या करना पड़ेगा, रिवर्सल। अब देखिए आईटीसी भाई हमने परचेज करके लाए तो हमने उसके ऊपर आईटीसी पे किया होगा, उसमें से कुछ आपने बेचा होगा, कुछ आपके पास रखा होगा स्टॉक में, और इसी बीच ओनर की डेथ हो गई। तो अब आपको ये देखना है कितना स्टॉक पड़ा हुआ है और उस पर एक फॉर्मूला लगाकर उसको रिवर्स करना पड़ेगा। हमें दो अमाउंट निकालनी है, उन दोनों में से जो भी हायर होगा, लिखा हुआ है higher of the following, option number one, option number two, इन दोनों में से जो भी हायर होगा वो आपको रिवर्स करना है। सर ये है क्या, आइए इसको एग्जांपल से समझते हैं। हमारे पास देखिए 100 यूनिट पड़ी हुई थी, मतलब पड़ी नहीं हुई थी, हमने 100 यूनिट परचेज करी थी, जिसपे टोटल आईटीसी कितना बन रहा है सर, 60,000 का। अच्छा सर, उस 100 यूनिट में 20 यूनिट तो एज इट इज पड़ी हुई है, 10 यूनिट सेमी फिनिश गुड्स है, मतलब अभी पूरी तरीके से बन के तैयार नहीं हुआ है, और 5 यूनिट जो है वो है फिनिश गुड्स, मतलब तैयार है, रेडी टू सेल है। तो अब देखिए 100 हमने टोटल परचेज करा था जिसमें था 60,000। अब इसमें से 20 एज इट इज पड़ी हैं, 10 सेमी फिनिश्ड हैं और 5 फिनिश्ड हैं। तो हमें इस 60 को ना डिवाइड करना होगा इस प्रोपोर्शन में। बहुत सिंपल है, सिंपल मैथ लगाइए, twenty upon hundred into sixty thousand, तो यहाँ 12,000 आ गया। Ten upon hundred sixty thousand का 6,000 आ गया और 5 3,000 आ गया। तो भाई जितना मेरे पास यूनिट पड़ी हुई है ना, मुझे उसमें से ऑप्शन 1 मिल गया, 12 प्लस 6 प्लस 3 यानी कि 21,000 हो गया जी। 21,000 के बाद अब हमें क्या करना होगा, दूसरा ऑप्शन निकालना है। दूसरा ऑप्शन क्या, जितना स्टॉक आपके पास पड़ा हुआ है ना, उसको अगर आप आज की डेट में सेल करते तो कितना उसके ऊपर GST पे करना पड़ता। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनिए। पहले हमने ऑप्शन 1 निकाला, कि कितनी यूनिट हमारे पास पड़ी हुई है। ठीक है, जो हमने निकाला बारह, छः और तीन, ट्वेंटी वन थाउजेंड। अब हमें दूसरा ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन में हमें क्या निकालना है कि ये जो इनपुट हमारे पास पड़ा हुआ है, अगर हम इसको आज की डेट में सेल करते तो उसके ऊपर कितना GST आता, ये हमें निकालना है। तो देखिए, एक तो हमारे पास पड़ा हुआ है बीस यूनिट, लेकिन ये एज इट इज पड़ा हुआ है, इसको अभी इसको हम सेल नहीं कर सकते हैं, जैसा हमने परचेस किया था वैसा पड़ा हुआ है। तो यहाँ का तो बारह हजार एज इट इज उठा लीजिए। अच्छा, दस यूनिट सेमी फिनिश्ड है, तो हो सकता है ये बिक जाएगा। अब यहाँ पर आप एस्टिमेटेड ये निकाल सकते हो कितने में बिकेगा, एक हजार में, दो हजार में, तीन हजार में, चार हजार में। टोटल सेल प्राइस दे रखा है पांच हजार, तो देखिए पांच हजार में तो फिनिश्ड गुड्स बिक रहा है, तो सेमी फिनिश्ड तीन हजार या चार हजार में बिकेगा। तो यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पर जो लिया हुआ है चार हजार लिया हुआ है, ठीक है। तो दस यूनिट बिकी चार हजार में, अट्ठारह परसेंट GST कितना हो गया सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड। और ये जो पांच यूनिट पड़ा हुआ है ना, ये तो भैया फिनिश गुड्स है, ये पूरा बिक जाएगा। तो पांच इंटू पांच हजार ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, उसका अट्ठारह परसेंट कितना हो गया फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब इन तीनों को ऐड करेंगे, बारह हजार, सात हजार दो सौ और चार हजार पांच सौ, कितना आएगा सर तेईस हजार सात सौ। पहले ऑप्शन में आया था इन तीनों को ऐड करके ट्वेंटी वन थाउजेंड, दूसरे ऑप्शन में आया ट्वेंटी थ्री सेवन हंड्रेड। रूल कहता है दोनों में से जो भी हायर होगा उसको करना है रिवर्स, तो अमाउंट टू बी रिवर्स्ड कितना आ गया सर तेईस हजार सात सौ। कोई कंफ्यूजन है वीडियो को रिवाइंड करिए, दोबारा देखिए, ना समझ में आया तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बहुत सिंपल रूल है, जितना आपके पास स्टॉक पड़ा हुआ है उसका आईटीसी निकालिए, फिर ये निकालिए कि अगर उसको आज हम बेचते तो कितना GST पे करना पड़ता, दोनों में से जो भी हायर है वो रिवर्स करना है। ठीक है सर, आगे चलते हैं। अच्छा, एक होता है कैपिटल गुड्स, उसके ऊपर भी आईटीसी होगा, उसको कैसे रिवर्स करना है ये तो बहुत ईजी है। टोटल वो कैपिटल गुड्स कितने साल कितने महीने चलता और कितना आप अभी तक यूज कर चुके हैं, उसको प्रोपोर्शन में निकाल लीजिए। जैसे यहाँ पर देखिए तीन लाख का ट्रांजैक्शन वैल्यू थी, आईटीसी था डेढ़ लाख। तो सबसे पहले कैसे निकाला भाई, चालीस महीने यूज कर चुके हैं, टोटल लाइफ थी, यूजफुल लाइफ कितनी थी सिक्सटीन, तो कितना बचा ट्वेंटी, ट्वेंटी बीस महीने और यूज कर सकते हैं, टोटल थे सिक्सटी, तो twenty divided by sixty into one lakh fifty thousand जो आईटीसी थी, कितना आ गया फिफ्टी थाउजेंड आ गया सिंपल। अच्छा, ट्रांजैक्शन वैल्यू कितनी थी, कितने में खरीदा था वो कैपिटल गुड्स, तो तीन लाख में, उसका अट्ठारह परसेंट फिफ्टी फोर थाउजेंड। दोनों में से जो भी हायर है वो आपको करना है रिवर्स। तो कैपिटल गुड्स में बहुत ईजी है, इसमें कुछ दिमाग नहीं लगाना है, जितना टाइम के लिए वो यूज कर सकते थे और जितना टाइम यूज कर चुके हैं।
उसको डिवाइड कर दीजिए तो अमाउंट यहाँ पर निकल के आ जाएगा। ये आपको रिवर्स करना है, इसको ध्यान रखिएगा। कैंसिलेशन में अगर आईटीसी पड़ा हुआ है तो वो आपको रिवर्स करना पड़ेगा। ठीक है सर। उसके बाद हमें कैंसिलेशन के लिए कितने दिनों में अप्लाई करना है, तो within thirty days of the death of the proprietor, proprietor की डेथ होगी वहां से थर्टी डेज के अंदर हमें कैंसिलेशन अप्लाई करना है। जब हम अप्लाई कर देंगे तो भाई वहां से कैंसिलेशन का ऑर्डर आ जाएगा। ठीक है सर। यहाँ पर डेट दे रखी है जो कि GST एक्ट में भी लिखी हुई है कि डीम्ड सस्पेंशन कब से माना जाता है GST में। एक होती है वो डेट जिस दिन आपने एप्लीकेशन करी है, और एक, एक आप बताते हो कि भाई किस दिन डेथ हुई है, मतलब कैंसिलेशन आपको कब से करना है। जैसे सपोज आज है एक मार्च और डेथ हो गई थी एक फरवरी को, तो एप्लीकेशन तो आप आज कर रहे हो एक मार्च को, पर उसमें क्या लिखोगे, कब से कैंसिल करना है, एक फरवरी से। तो इन दोनों में से लिखा हुआ है जो भी लेटर होगा, जैसे डेट ऑफ सबमिशन थी एक सितंबर और डेट ऑफ कैंसिलेशन जब से हम मांग रहे हैं वो है ट्वेंटी सेवन एट, दोनों में से लेटर बाद में क्या आएगा सर, एक सितंबर, एक सितंबर आएगा। तो डीम्ड सस्पेंशन की डेट क्या हो जाएगी, एक सितंबर। तो एप्लीकेशन और जिस दिन से कैंसिलेशन हम मांग रहे हैं दोनों में से जो बाद में आएगा वो हो जाएगा डीम्ड सस्पेंशन ऑफ GST. ठीक हो गया सर। उसके बाद फाइनल रिटर्न, भाई जब GST कैंसिल हो जाता है तो हमें फाइनल रिटर्न जीएसटीआर टेन में फाइल करना होता है, ये हमें पता है। कब फाइल करना होता है, within three months from the date of cancellation या फिर date of order of cancellation, दोनों में से जो बाद में आएगा वहां से तीन महीने आप काउंट कर लीजिए, जीएसटीआर टेन फाइल करना पड़ेगा। ठीक है। अच्छा, जीएसटीआर टेन अगर हम टाइम से ना फाइल करें तो क्या होगा, नोटिस आएगी, पेनाल्टी लगेगा और भैया असेसमेंट ऑर्डर भी आ जाएगा। तो अगर GST, देखिए ये सिर्फ डेथ की केस में नहीं है, अगर आप नॉर्मली भी GST कैंसिल करते हैं तो आपको जीएसटीआर टेन फाइल करना है, वरना भैया प्रॉब्लम हो जाएगी। उसके बाद क्या कहा गया है कि जो लीगल हायर है ना, वो अगर कोई टैक्स की लायबिलिटी है, इंटरेस्ट की लायबिलिटी है, पेनाल्टी है, तो भैया उसको पे करना पड़ेगा, खत्म। आप लीगल हायर हो, आपको पे करना पड़ेगा। ठीक है सर। सर जो कैश बैलेंस बच जाता है उसका क्या होगा, देखिए जो कैश लेजर में पैसा होगा ना, अगर कुछ पे करना है तो पे करिए, जो एक्सेस है वो आप रिफंड क्लेम कर सकते हो। तो अगर डेथ हो जाती है, कैश लेजर में पैसा पड़ा हुआ है, एक्सेस है, तो आप रिफंड क्लेम कर सकते हो। ठीक हो गया जी। यहां पर खत्म होता है ऑप्शन नंबर वन कि जब हमें क्लोज करना था। अब ऑप्शन नंबर टू जब हमें कंटिन्यू करना है, यहां पर सारे स्टेप सेम है, सारे के सारे स्टेप सेम है, बस चेंज कहां पर होगा। हमेशा याद रखिए GST जो है वो पैन बेस्ड है, तो यहाँ पर कंफ्यूजन ये भी होता है कि सर अगर हम GST Transfer करेंगे तो जो हमारा GST नंबर होगा क्या वो पुराना वाला होगा या नया वाला होगा? तो भैया GST पैन बेस्ड है, पुराना वाला जो GST नंबर है ना वो कैरी फॉरवर्ड नहीं होता है, सिर्फ बिजनेस कैरी फॉरवर्ड होगा, GST नंबर चेंज हो जाएगा। बिकॉज अब आप जो GST अप्लाई करेंगे वो लीगल हायर के नेम पर फाइल करेंगे। Submission of application for seeking fresh registration of the legal hire. Legal hire के पैन पर आपको पहले फ्रेश रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तब आप आईटीसी ट्रांसफर करोगे। यहां पर रिवर्सल नहीं होगा, जितना आईटीसी पड़ा हुआ है ना आपके पास वो आप ट्रांसफर करोगे आईटीसी जीरो टू में। तो ये देखिए, ये स्टेप एक्स्ट्रा हो जाता है किस केस में, कैरी फॉरवर्ड के केस में। पहले आप जो लीगल हायर है उसका नया GST अप्लाई करेंगे, पुराने वाले का आईटीसी नए वाले में ट्रांसफर करेंगे और फिर आप पुराना वाला जो GST है ना वो कैंसिल करेंगे। बाकी सारे रूल सेम है। जो लीगल हायर है वो भैया जो टैक्स है, इंटरेस्ट है, पेनाल्टी वो पे करेगा, ठीक है। तो पुराने वाले में बिजनेस बंद हो रहा है, आईटीसी को रिवर्स करना पड़ता है। नए वाले में मतलब जब कैरी फॉरवर्ड हो रहा है तो वहां पर आईटीसी रिवर्स नहीं होता है, वहां पर आईटीसी ट्रांसफर होता है। एक बार आईटीसी ट्रांसफर हो जाता है फिर आप पुराना GST कैंसिल कर देते हो और फिर वही जीएसटी टेन फाइल करिए, जो सारी चीजें होती हैं। तो जब डेथ हो जाती है ओनर की तो उसके बाद ये सारे प्रोसेस फॉलो करने पड़ते हैं। कैसा लगा ये वीडियो? आई होप आपकी नॉलेज में, आपकी इंफॉर्मेशन में कुछ एड ऑन हुआ होगा। कुछ चीज़ें अगर समझ में नहीं आई हैं तो आप उसको दोबारा देख सकते हैं। स्टिल कोई कंफ्यूजन है कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस के लिए CA Mitra24 को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।